most important topics और मेस के question analysis देख रहे हैं तो यह वो questions हैं जो आपके मेस के paper में 2024 में reflect हुई है तो यह वो topic लिए गए हैं जो आप बहुत असानी से आप देखेंगे paper में भी आ रहे हैं और बहुत असानी से आप लिख सकते हैं तो हमारा यह है कि GS 1234 सारे GS paper general studies paper से आपको 100 most important topic करा दिये जाएं साथ के साथ 100 most important questions करा दिये जाएं तो दोनों approach के साथ चलते हैं तो next हम question कर रहे हैं और next topic भी आप कर सकते हैं जिसे हम कह रहे हैं heat wave heat wave से you can expect question और यह heat wave का question जरूरी नहीं है GS third में ही आएं यह GS second में भी आ सकता है GS first में भी agriculture में आ सकता है society में आ सकता है question paper तो आप देखो environment ecology में पूछा जा सकता है जोगरफी में पूछा जा सकता है और बन heat island effect पूछ लेगा वो वो heat wave भी पूछ सकता है और पूछ सकता है किस तरह से global climate change के कारण यानि जलवायू प्रवर्टन के कारण agriculture की productivity कम हो रही है आपकी नजर में तो heat wave है heat wave कितना जो मिट्टी होती है उससे सारा मौश्य खतम कर देती है तो जो चावल की खेती को पैटी के खेती को बहुत सारा पानी चाहिए वो पानी नहीं मिल पा रहा और जो गर्मी हमबल होनी चाहिए क्योंकि गेहूं जो है winter crop है वेटा उसका harvest जो होता है यानि जब उसकी कटाई होती है तो summer होते हैं लेकिन mild summer आज इसनी हार समझ हो रहे है कि कटाई के समय आप देखेंगे गेहूं के गेहूं के जो यह होते हैं फ्लैंक्स होते हैं वो जलने लगे है प्रोड़क्टिविटी कम हो रही है अग्रिकल्चर की तो वो पूछ सकता किस तरह से जलवायू प्रवर्तन के कारण अग्रिकल्चर प्रोड़क्टिविटी यानि किसान की जो प्रोड़क्टिविटी है किसानी की जो प्रोड़क्टिविटी है वो कम हो रही है वो आप से पूछ सकता है किस तरीके से ग्लोबल क्राइमेट चेंज का इंडियन एकॉनमी परभाब पड़ा है जैसे आप देखेंगे LG है हमारे दिल्ली के उन्होंने कहा हीट वेप के दोरान की बारा बज़े से लेकर चार बज़े तक कोई भी लेवर से काम नहीं करा सकता अब लेवर से काम नहीं करा सकता तो जब आप काम नहीं करा होगे तो पैसे भी नहीं दोगे उसे और ढूंडोगी कौन सा काम मसीने कर दे तो पूरे दिन का पूरे दिन उसे बैठाये रखता है और उसकी हाफ सेलरी देता है तो इंडियन एकॉनमी पे भी इसने जोट डाला है उसको भी आप बताओ किस तरह से क्लाइमेट चेंज हमारी अर्थ व्यवस्था के लिए भी बहुत बड़ा चैलेंज है इसमें कोश्चन डियाश्टर मैनेजमेंट पे भी आ सकता है किस तरह से एक हाइट वेब आपको यकीन नहीं होगा अरे दिल्ली दिल्ली का डाटा है तीन सो लोग मर गए तीन सो चार सो हमारी लिए खाली डाटा है और वो लोग हीट वेब से मड़ गये अधिस इस दा प्राब्लम तो आपका ये कोश्चन डियाश्टर मैनेजमेंट में भी आ सकता है यानि आप दा प्रवंदन में परवंदन करते हैं आप दा प्रवंदन एक टॉपिक है आपका बेटा हमने कोश्चन लिया है टॉपिक देखेंगे उस कोश्चन को करेंगे तो कोई भी डामेशन आजाए एग्रिकल्चर आजाए एकॉनमी आजाए हेल्थ आजाए तो साइटी आजाए एकॉनमी आजाए या डिजाश्चर मैनेजमेंट आजाए अपन कर लेंगे समझ अई बात हैं झी तो कोश्चन देखे क्या पूछा गया है जो मैंने आपको हिंदी में भी लिखवा दिया इंग्लिस में देखे क्या पूछ कोश्चन है तो यह कह रहा दर रिसेंट हीट वेव इन इंडिया है सोकास दा डाइवर्ट इटेक्ट ऑफ क्लाइमेट चेंज और पब्लिक हेल्ट अरे लोग मर गए यार ओयर इसकी मतलब बोडी में एसेंशल चीजों की कमी हो गई क्या हाँ अमीनो एसिट्स की कमी हो गई साथ के साथ बोडी का अब क्या होता है हीट के साथ हीट वेप के साथ मोश्चर भी है तो आपके सरीर पे पसीने नहीं आने देता और स्वेटिंग एक तरीका अपने बोडी को कूल डाउन रखने का और जब स्वेटिंग नहीं आती है वो रीएल फील एक तरह का हीट इंडेक्स है क्या है चलो कि आप देखो यूमिडिटी होने के कारण जो इनवार्मेंट का टेम्प्रेचर होता है उसके बहुत ज्यादा टेम्प्रेचर होता है जो हमें पता नहीं चलता है और हमारा चुछ पसीना है वो आता नहीं है श्यूटिंग आती नहीं है और स्यूटिंग आती नहीं है तो उसके कारण तो आपको 40 दिखा रहा है लेकिन आरह अगर 75 होने के कारण वो टेंपरेचर 13 पहुंच जाता है रियल फील यू आ नॉट कंसिरेडिंग डेट उसके तो बात ही नहीं कर रहे हैं और दिस इस और हीट इंडेक्स कि आप अगर देखेंगे एक तो दिक्कत यह है कि यह लोग फेरन हाइट में लिखते है अरे यूएस से वाले न अपना सेल्सियस बढ़िया है है ना क्यार समझे में भी कार दिमांग में कहा लगता है और फेरन हाइट इसकेल देखा जाए तो डिफिकल्ट है वह है है तो कुल मिला कर मेरा कहने का मतलब यहीट इंडेक्स तो आपको नहीं पढ़ना, कुल मिलाकर temperature, humidity के साथ temperature फर्दर बढ़ता रहता है यह heat stock को जर्म देता है तो हम public health की बात करें समझीए यही है ना question public health की बात करें, agriculture की बात करें, economic stability की बात करें, तो इन सब पे effect बताना क्या-क्या heat wave के हुए दूसरा question ही, दूसरा EC का part है, examines these impact thoroughly further access how effectively the government had responded to this crisis, यानि सरकार ने क्या-क्या किया है इसके लिए यह भी आपको बताना है further यह बताना है, क्या long term solutions होंगे, जैसे पेड लगाना एक long term solution है sustainable development करना एक long term solution है पेरो की deforestation कटाई बंद करना एक long term solution है public transport को बराबा देना एक long term solution है एक आदमी आ रहा है एक स्टार से public transport public transport क्योंगे आप तो आप यह देखो यॉरप में जाएंगे आप तो फ्रांस में क्या करा है, dedicated road जो asphalt की होती है asphalt बहुत गर्मी एब्जॉर्ब करता बेटा काली कलर की road होती है asphalt की, तो उन्होंने क्या करा asphalt की road हटाई है, वहाँ पर पैदल यात्री और cycle वालों के लिए road बनाना चालू करा, dedicated या तो public transport चलेंगे या पैदल यात्री या cycle पे चलेगा हमारी इंडिया में पता चला पेर काट काट के highway लिका ले जा रहे है, अभी उतरा आप हिमाचल परदेश में देखी बात है न, development क्या गेश नहीं है नेकि development ऐसा नहीं है कि पूरी जंगल के जंगल सफाई कर दे आज इंडिया में जिम कॉर्वेट नेशनल पार्क चले जाए आप, यह आपका, मानस नेशनल पार्क चले जाए, इस सब नेशनल पार्क के बीच से highway लिकाल रहे हैं, यानि नेशनल पार्क को छोड़ दे हम, जो जंगल है उनमें तो road ना बनाएं, this is the problem so long term solution क्या होंगे इस पे भी बात करेंगे should be implemented कैसे implement करे जाए to reduce the occurrence of such extreme weather event and promote sustainable development and to promote sustainable development ठीक है everyone सतत विकास कहते हैं sustainable development क्या कहते हैं सतत विकास कैसे किया जाए तो हम इसी question के साथ आगे चलता है किस तरीके से लिखा जाए पहले कुछ part मैं आपको नहीं लिखने वाला बता रहा हूँ जिसमें है वो technical part technical part आपको UPSC के paper में नहीं लिखना ये आपकी समझदारी तो हीट वेव जनरेट कैसे होती है उसका एक natural phenomena भी है ऐसा नहीं है कि आदमी man-made नहीं है हीट वेव लेकिन आदमी ने यानि anthropogenic activities ने हीट वेव को बढ़ावा दिया है हम ये कह रहे है हीट वेव आदमी create नहीं करता लेकिन आदमी की हरकतों ने उसे बढ़ावा दिया है एवरीवन तो पहले आपे समस्ते हीट वेव होती क्या है तो हीट वेव तीन चार्ट पहले इसके natural कारण देखते हैं क्या है पहला natural कारण है कि आप अगर मार्च के महीने के बाद देखेंगे तो intertropical conversion zone जो है यानि high pressure का जो area है आप यह समझे लिए high pressure जहां air descend कर रही है लिखना नहीं है आपको जो graphon नहीं बनना है पेपर में इसना technical नहीं लिख रहा है टेकनिकल क्यों बता रहे है जिसे कि आपको लगे teacher पड़ा लिखा है मजा था है तो कैलकुल मिलाकर मैं बस यह बता रहा हूँ कि टेकनिकल आपको थोड़ी बहुत टेकनिकलिटी पता हूँ तो मार्च के महीने के बाद पर्टिकुलर्ली अप्रेल मिड से मई के महीने में हाई प्रेसर बेल्ट इंडिया पे डिसेंड करती है जिसे ITC-Z कehtे इंटर्ट्रॉपिकल कन्वर्चन जोन और इंटर्ट्रॉपिकल कन्वरजन जोन क्यों कहते है कि यहाँ पर दो विंड नौर्थ इस्ट विंड जो बाद में साउथ वेश्ट बनती है और उपर से आने वाली नौर्थ इस्ट यह दो wind का मिलान होता है इसलिए इसे ITC-Z कहते हैं यहाँ पर high pressure बना होता है यह समझे तो जो wind descend कर रही है नीचे बैठ रही है नीचे बैठ रही है तो वो idiatic compression और heating करती है क्या कहती है बैठ चुई air क्या करती है high pressure रहिवासर बनाती है और adiabatic compression और heating करती है जैसे हम देखा ओगा by tire में हवा भरते है थो हवा भरने के कारण tire गरम नहीं हो जाता वária हमें क्रिव चार्टि अक्र दिख कर रहे हUNG कि नीचे कि अवरिवन तो शेज़ा फैलने लगती है ì पहला अधीर दूसा रीजन है कि इस बार हीट बे बहुत ज़्यादा आई हमारी इंडिया में नहीं नर्दर हमिस्पेर में हर जगह है जंगलों में आग लगी हुई है में के महीने में आप उतरा खंड और आप चले जाएं इमाचल प्रदेश इवन जून के महीने में चले जाएए अब तो खेर कम हुआ है ऐसा हार्डली कोई एरिया जहां आगे ना लगी हो फॉरिश फायर आर नाओ कोमन तो बात यह है इस साल कुछ और भी चीज हुई है उसे कहते एल्लीनो इवेंट एल्लीनो इयर रहा है इस बार एल्लीनो क्या होता है बस इतना समझ लो कि यहां पर पेरूवियन कोर्ड करें क्या नोमर्क python and each year में वह कराल हो जाता है और गराम ने गरम यह पूरा एल्लीनो क्या होता है इस पर हमने पादनीनो प्रणACE क Herren यह तहुँ नहीं को सम्झा दोगे मैं जिम्यीक में कहें हुआ थंडा समुद्र थंडी पानी होता है। थंडा पानी होता है समुद्री यहाँ पर जिसे कहते हैं पेरुबियन कोल्ड करेंट है वो और यह हो जाता गरम और इसके गरम होने के कारण यह गरमी हर जगे चैनलाइज़ होती है। इंक्लूडिंग इंडिया इसे एल नीनो कहते हैं तो इस बार एल नीनो इयर भी रहा है आई टी सीजेड भी बहुत दिन तक इंडिया के उपर डिसेंड करता रहा है एवरीवन दिस दा प्रॉब्लम दूसरा ये तो नेचरल कारण है लेकिन खाली चीजें नेचरल कारण से नहीं होती कुछ चीजें मैनमेड भी है और मैनमेड में आता अरवन ही टाइलेंड एक हमने कंकरटाइजेशन सिटी और सिटीज का इतना गरा है इतनी बड़ी-बड़ स्काइस्क्रैपर्स हैं अरे हवा को आप आज पतंग न उड़ाएं अगर आपने शुरुआत में पतंग उडाने की कोसिस करी होगी दस मिनट में तो इस चीज को समझने में लग जाएगा हवा किदर की चल रही है पहले हम छोटे बच्चे थे तो बता ले जाते थे हवा कि किस डिरेक्षन में चल रही है denn जब तक विट डिरेक्टर को आप पцы इस हो विडिन बहुंसा वे arranged और झाय तो इतना करा में विडिन नहीं जा पाती और जो हीट नीचे बैट रही है उससे जबहर जाने का रास्ता नहीं मिल रहा है यह सी से के मंजिल इमारते बना बना कर बिल्डिंग्स बना बना कर हमने Green House Gas को गुलावा दिया है यह सीशे की इमारते, सीशे की बिल्डिंग यह सूरज की किरने अब्जॉर्ब करती है और इसो बापिस नहीं जाने देती और Urban Heat Island Effect को जनम देती है सहर और ज़्यादा गरम हो रहे है अब यह है अर्बन हीट आइलेंड इफेक्ट और इन सब के कारज क्या जनम लेता है हीट वेव्स यानि गरम गरम लू की हवा है वैसे हमारी देसी लाइंग वेज में उस लू कहते है लेकिन लू बेसिकली एक लोकल वींड है जो थार के डेजर्ट शिलिकल की है और वो मद्य परदेश हरियाना की तरफ बहती है समझ में आया वो लू अलग है हीट वेव अलग है लू एक्चुली में लू आप जो समझ रहे हैं लू लू राज को ठंडी हो जाती है आज की हीट वेव राज को ठंडी नहीं हो रही है दिस नौर दलू तो लोकल लाइंग बेज में हम लू कहते हैं लेकिन यह अलग तरह की वेव से यह अनोन है हीट वेव अब समझते हैं इसको हीट वेव क्या लिखेंगे आप सबसे पहले हीट वेव लिखेंगे कि किस तरीके से हीट वेव क्या होती है सबसे पहले हम क्या लिखेंगे हीट वेव क्या होती है तो हीट वेव का इंट्रोडक्शन लिखेंगे कि बात यह है जब एक्सेसिब हाई प्रेसर बनता है introduction कैसे excessive high pressure बनता है, साथ के साथ उसके कुछ natural कारण है, बत लिख देंगे El Nino, ITC-Z का इंडिया में converge होना urban heat island effect के कारण heat wave general लेती है heat wave के कारण, जो हमारा heat index है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है जो 40 degree Celsius का temperature है, वो 75% relative humidity में यानि वास्पी कारण में, जो आरेच होड़ता है यानि, motion in the atmosphere is known as आरेच, relative humidity में 75% relative humidity में तिरह 5 degree तक पहुच जाता है यानि 40 degree Celsius temperature हमें 53 लग रहा है 53 feel हो रहा है, और temperature दिखा रहा है खाली 40, हम भी कह रहा है 40 तो कुछ भी नहीं है देगे, real feel को consideration में नहीं ले रहे हम तो बताइए heat index बहुत बढ़ जाता है heat index के साथ साथ अब बताइए क्या क्या इसकी, एक line में बता दीजे, क्या क्या इसके impact है तो बता दीजे, इसके impact है health पर इसके impact है agriculture पर इसके impact है labor productivity पर इसका impact है industry पर इसका impact है soil पर इसका impact है microorganism पर एक्सक्टर एक्सक्टर करीए अब आज़ेए main body क्या लिखेंगे हम तो introduction अपन ने लिख लिया अब main body main body में सबसे पहले public health impact को ले लीजे और उसे define करीए कि public health impact पे क्या असर हुआ है तो आप बताएंगे कि एक बड़ी famous book है जो लिखी गई Jeff Godel की book The heat will kill you first उसने बताया किस तरह से extreme nature of heat wave हो गया और heat wave ने 143 death cause हुई है heat wave के कारण इंडिया इंडिया है लोग और worldwide देखे 43 death इंडिया इंडिया में हुई है और 42,000 से ज़्यादा cases आये हीट इंडिया में इंडिया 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 अलोन डेटा कोट करिये साथ के साथ बताईए कि सबसे ज़्यादा wonderful population इस heat wave के कारण गरीब लोग हैं आप तो AC चलाके रहते हैं लेकिन जो AC से AC चलाने में excessive coil जल रहा है उस कोईला से further global warming उससे further heat wave generate होती है क्योंकि वो कोईला जब जलता है तो अपने साथ COT फेकता है atmosphere में अपने साथ global greenhouse gases atmosphere में फेकता है और आपको यकीन नहीं होगा कोई हमने इस बार इतने AC चलाए है कि कोईला की जो खपत है वो unprecedented है इस बार unprecedented सारे record तोड़ दी है उसने आज इंडिया को कोईला भी भार से मंगवाना पड़ रहा है कोईला की shortage हो गई है और AC चला चला कर मालो कमरे में कोई है नि फिर भी AC चला हुआ है अरे उन गरीब आदमियों की सोचो जो तुमारे AC के गर्मी के नीचे रह रहे है तुमने तो घर में फालतु का AC चला रखा है लेकिन जो बाहर काम कर रहा है जो रेडी पर है मजदूर है उसकी बहुत बुरी हालत है क्योंकि वो AC में नहीं बैठा है और दुनिया में हर चीज टाइम है कभी भी अपने टाइम पर घमंड नहीं हूँ तो उससे बदलते देर नहीं लगती है तो बात है वंडेवल पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा डिसेडवांटेजियस पोजिशन पर कौन है गरीब लोग जिनके पास वाटर सप्लाई नहीं है मेडिकल सप्लाई नहीं है हीट श्रोक लगता है समझ में नहीं आता क्या करे क्योंकि मेडिकल फैसिलिटीज नहीं महेंगी है एयर कंडीशन है दे डोंट है एयर कंडीशनिंग तो वंडेवल पॉपुलेशन सबसे बाद अप प्रोब्लम में है फर्दर एलार्मिंग मोटैलिटी रेट एक सो त्याराई इस लोगों की मौत हो गई और आपके लिए बस देटा है किसी के लिए परिवार है एलार्मिंग रेट और मोटैलिटी तो पब्लिक हेल्थ में आपको ये लिखना है फर एग्रिकल्चर सक्टर में क्रॉप इल्ड जो है यानि क्रॉप की जो प्रोड़क्टिविटी है जो क्रिशी की प्रोड़क्टिविटी है वो कम हो गई है आज अगर आप देखे तो सूगर में सूगर इंड़स्टी ने कहा है कि सूगर गन्ना किसान जब गन्ना लेके आते है तो उसमें फाइवर फाइवर जादा मिल रहा जूस मिलनी रहा कितनी गर्मी हो गई है अरे गन्ने का जूस खतम हो रहा है यहूं कि पैदावार खतम हो रही है चावल का रोपना जो इस समय करते हैं उसके लिए पानी नहीं मिल रहा है अरे इतना दोहन है और उस दोहन एक्स्प्रोइटीशन के कारण आप कहीं से पानी लेके आते हैं वो उस पूरे मिट्टी को और सेलाइन और अलकलाइन बनाता जा रहा है आज हरियाना और पंजाब की जो खेती रही है उस दुनों बाद अगर इसे यहां पर ठीक नहीं करा गया चावल और गेहूं नहीं बंद करा गया तो यहां कोई जमीन खाली बिल्डिंग बनने लाइक ही रहेगी बस जो आपको छज़ाद तक बना भी रहे हो तो सपने में ही सोचना कि पेड होता था और उस पर गोरईया आती थी बच्पन में मास्क एंग्रिटाइजेशन क्रॉप एल्ड रियक्शन हो रहा है किसान जो पैसे लेकर लोन लेकर जो खेती करता है उससे खेती से कुछ मिल नहीं रहा है पार्मोर डिश्टर्स ही, फार्मर का, वह लोन नहीं चुका पा रहा है, जो खेती है वह अब रिवृम्रेटीफ पैसा देने वाली नहीं रही है, उपजी नहीं हो रही उतनी, क्रॉप इल्ड ही कम है इतनी गर्मी में लोकस्ट अटेक जिसे ग्रास ओपर अटेक कहते हैं वो भी हो रहे है पेश्ट जिसे कहते हैं पेश्ट है और लोकस्ट अटेक तिल्चड़े आके पुरे खेट चड़ जाते हैं चूहों की तदाड बढ़ रही है लोग टर्म कोंसिकेंस कितना हम उस देश के वाफी है जहां 140 करोर पॉपलिशन रहती है वहाँ अगर अगर ब्रेंट हो गया तो देश को कोई नहीं बचा सकता तो इसके अभी आप सोच रहे हैं इसके फार लोग टर्म कोंसिकोंस बहुत जादा है जादा अगर आज हमने Climate Resilient Agriculture यानि वो Agriculture जो Climate के बेसिस पहो जहांकि जलवाईू जैसी हो वैसा Agriculture हो अगर उस Climate Resilient Agriculture को नहीं एडॉप्ट किया सश्टनेबल Agriculture यानि सत्विकास Agriculture को खीच्टोषी को नहीं एडॉप्ट करा तो देर विल वी मैनी कॉनसिकोंस खाद और खाने की कमी आज कोविड में अगर बचाने वाला हमारी पूरी इंडियन एकॉनमी को कोई है तो वो हमारा खाना है फूड सेक्यॉर्टी है और उस पे भी अब ग्रहल लगे हुए है विकॉज अब जलवायू परवर्तन कलाइमेट चेंज हीट वेव्ज अगल आगयारी एक्नामिक रेमिफिकेशन लेबर प्रोड़क्टिविटी कम हो है ऐसा डेता बता रहा है कि ओवर生活 और प्लेप फाइब जो उसमीर जर्मी में कोई आदमी काम कर रहा होगा तो कितनी प्रोड़क्टिविटी में कर रहा होगा यू के निमेजिट आप तो एसी में बैठे हैं वो एसी में नहीं बैठाएं 159 बिलियन डॉलर का नुखसान हुआ है भारत की अर्थ अब्रस्था को एनर्जी डिमांड बहुत बढ़ गई है कोईला की सौ्टेज हो गई है लिए टू डिप्लीटिंग डिप्लीटिंग कोल स्टॉक पाइल अमें बाहर से कोईला इंपोर्ट करना पड़ रहा है एकनॉमिक स्ट्रेन है चाहे वो एग्रिकल्चर इंडस्ट्री एए एनर्जी सेक्टर में हो और इसके कारण महंगाई बढ़ रही है कोईला की सोटेट है एनर्जी की सोटेज है क्योंकि सारी एनर्जी से तो प्राइवेट वीकल चल रहे हैं सारी एनर्जी तो एसी चल रहे है एनर्जी की सोटेज है तो इस इस वाइडर एकनॉमिक रेमिफिकेशन आगे हम देखें इन्वार्मेंट इन्वार्मेंटल इन्वार्मेंट पे भी आप लिख सकते हैं यहां में एग्रिकल्चर एकनॉमिक पॉइंट आफ व्यू लिखा है एग्रिकल्चर लेव और एकनॉमिक इंवार्मेंट लिख सकते हैं इनवार्मेंट पर लिखिए किस तरह से इंसेक्ट पॉपलेशन इंक्रीज हो रही है टेश्ट एटैक बढ़ रहे है बाइडायविसिटी खतम हो गई है काउस की प्रोड़क्टिविटी कम हो रही है चलिए अब गॉर्मेंट रिस्पॉंस क्या है तो देखे गॉर्मेंट रिस्पॉंस तो यह है हमने का प्राइम निश्टर हमारे प्राइम निश्टर बिलॉविट प्राइम निश्टर ने कहा कि हम d रहे आगे जाके heat waves और जाधा propensity में आनी है तब क्या होगा और सबसे ज्जादा अगर कोई downtown में रहेगा तो गरीब country रहेंगी developing country रहेंगी emerging country countries रहेंगी जिनके पास टेकनोलोजी है ुस climate change से लड़ने के लिए नान के पास इसना केपिटल है कि वो बड़े-बड़े प्रोजेक्ट फंड कर सके ना उनके पास इतना घरों में ऐसी है और वो सबसे बड़ी बात है ट्रॉपिकल लैटिटीटूड में रहती है जिनका नेचर ही घरा में ट्रॉपिकल लैटिटूड उस्म कटी बंदी है जिसे कहते है ट्रॉपिकल लैटिटूड तो नेट जीरो प्लेज करा है फर्दर सरकार में कहा है सरकार ने ही 10 तो कोल रिलाइनसАय koela पर हमारा रिलाइनस अभी अगर बात करें तो koela koela जलाने से इंडिया की MP5 कछास पर科ंट energy की खपत होती है 50 पर सट हमें कम करने की जरूत है में सरकार रेजिलियंट है जब भी इनवर्मेंट आप देखो इंवर्मेंट इंपक्ड एसनेंट होता है कोई भी प्रोजेक्ट होता है तो जर्हीं चारदाम हाईवे है या फिर पर फॉर लेन हाईवे उत्रा-कंड हिमाचल परदेश में बन रहा है थी सब का environment impact assessment होता है आप suggestion लिखिए कि expert committees ने कहा है कि जब भी environment assessment हो ऐसे project का जिसमें mass jungle काटे जाएं क्या कहा मैंने mass jungle काटे जाएं तो उसका environment clearances speedy नहीं होना चाहिए उसका proper environment impact assessment होना चाहिए और इसको मैंनी expert has raised concerned regarding EIA लिखो यह बात है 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 तो दीजार संप जो सरकार का response है अब challenges क्या क्या है challenges क्या क्या है सबसे पहले environment policy और challenges सबसे बड़ी बात जैसे हमने चार लेन का highway हिमाचल परदेश में बना रहे है हमने का है चार लेन का highway 9 billion का मेजा बेगा project हम great निकोबार आइलेंड में लगवा रहे है 9 billion का dollar का project अब यार वो निकोबार के वरसावन equatorial rainforest आप उसे काट-काट के infrastructure project बना रहे है sustainable development is the need of the hour आप यहां पर लिखिये कि many experts have raised concerned about 9 billion dollar investment in अंडमानिकोबार ठीक है then development should be based on sustainable development not a unplanned development which can have a detrimental effect खराब effect हो environment पर तो यह challenges लिखने है न आपको तो यह challenges लिखिए और क्या challenges है ecological disruption deforestation हो रहा है आप एक पेड नहीं काट सकते ठेकेदार पुरे पुरा जंगल काट देता है आप एक पेड काटे तो जेल जाएंगे और जो सरकार जिन्हें ठेका दे रही है वो पुरे पुरे जंगल काट देता और उन्हें कोई कहने सुनने वाला नहीं इस इस दा प्रॉब्लम तो हमें deforestation पे ecological imbalances पे जो भी चीज climate change को यानि चलवायू परवर्दन को परवावित करती हो उस पे तुरंत action लेने की जरुवत है नेश्ट पॉलिसी कंफ्लिक्ट सिंपल सी बात है हमें balance रीजनल और sustainable development की जरुत है सतत विकास की जरुवत है वो विकास जो महां के वो विकास चाहिए आज पूरा पहाड ऐसा कर दिया है तूरीजम के महीने में इतना गंदा कर देता है कहीं बॉतल फेक रखा है कहीं जन्ने बह रहे हैं तो वहाँ पर गंदगी फैला रखी है कहीं दारू पी रहा है वहाँ पर मानते हैं कि टूरीजम से सबसे ज़्यादा पैसा हिमाचल परदेश उत्रा खंड को मिलता है लेकिन टूरीजम को भी सेंसिटाइज करने की जरौत है टूरीजम को भी एजुकेट करने की जरौत है टूरीजम को भी एथिकल बनाने की जरौत है कि यह नेचर है डोंट प्ले सेकेंड में सारा स्थित्व खतम कर देती है तर्की में आया था भुकम दस सेकेंड में इस्तानबुल 23 कर दिया समझ में आया है तुमसे ज्यादा पावर्फुल है पलक जपकाते हुए इतना मेजर आपदा कर सकती है आप सोच भी नहीं सकते है तो हमें टूरीजम को सच्टे वाल region सत्त बनाने वी दिखने की चुर्ण यह और चैलेंज की दिखा ओ किस तरीके से हम जो development कर रहें वह development armen conservation से लड़ रहा है यानि environment वरसेज उप्लापेंट कर रह रहे है हम environment plus development की बात नहीं कर रहे हैं environmental development important है अपने आप development हो जाएगा everyone तो ये सारे क्या है हमारे challenges लिखो इस challenges को next और challenges क्या है सबसे बड़ी बात समाज में जलवायू परवर्तन के कारण हमें social economic inequality देखने को मिल रही है गरीब और गरीब होता जा रहा है climate change जलवायू परवर्तन का सबसे जादा नुकसान है कि गरीब और जादा गरीब हो जाता है बीमारिया बढ़ती हैं दवाईया समय पे नहीं मिलती रिसोर्स की scarcity हो रही है and so and so forth next अब long term solution की बात करते हैं long term solution जो सबसे important है आजा long term solution क्या होगा सबसे बड़ी बात agriculture को climate resilient बनाया जाए वह agriculture करा जाया जो वहां की योग्रफी और ecology को सूट करता हो अब उत्ता परदेश में आप गन्ना उगाने लाइक नहीं है वो गन्ना उगाने लाइक बियार है चावल उगाने लाइक पंजाव और हरियाना नहीं है उसे चावल नहीं उगाना चाहिए climate resilient agriculture की जरूरत है साथ के साथ आप यह भी लिखो कि हाँ किसानों को agriculture कैसे रियूमरेटिब बनाए इसके लिए इसके लिए government programs की जरूरत है ग्राफार्मर्स को educate करना जरूरी है सब्सक्राइब आएगी कि समझ भाया परदर सच्टेबल डवलप्मेंट क्लाइमेट एक्शन प्लान बनाने की जरूरत है नेचर बेस्ट solution की जरूरत है होटल बन रहे है ना पाड़ों पर बनने दो लेकिन होटल आप वहीं की चीजों से बनाओ होटल बनाओ हट जैसे आज कल प्रमोट था यॉर्प में वहीं का जैसे मिगाल्या की जो खासी ट्राइब है वो देखा होगा आपने रवड के पेड़ को लगाकर पूरा पुल बना देती है बना देती है ना लीविन ट्रीज आप मेगाल्या देखना कभी इंटरनेट पर हट बनाके रह लेती है तो अगर आप प्रमोटी कर रहे हो तो वह प्रमोट करो जो लोकल टूरिजम को प्रमोट करें बड़े बड़े रेडिशन की ज़रूरत नहीं है हमें पाड़ों पर जा कंट्टिड फील करें विकास के अगेंश नहीं हूं आ आप विकास के अगेंश हो सकते हो ना टूरिजम के अगेंश हो सकते हो लेकिन टूरिजम कैसे सचनेवल अब बताईए यह एक्कुटे बल्स एक्सेस की जुरूत है जिसमें चाहे वो water हो, electricity हो, health care है, यह हमें अपने one level section को provide करनी पड़ेगी, आज right to education को, sorry, right to electricity को under article 21 डालना जरूरी है, हर किसी का अधिकार है energy पर, यह koela जमीन का ही तो है, natural resources तो है, यह सूरज की द्रोसनी, natural resources तो है, हर किसी का अधिकार है electricity पर, हर किसी का अधिकार है पानी पर, हर किसी का अधिकार है air पर, तो उसका जो अधिकार है, उतना ही उसे मिल जाए, हम equity की बात करने हैं, और हमारा है क्यों उन सारे जीव जन्तुओं का प्राणियों का भी अधिकार है उसके तो दीज कैन भी लॉंग तर्म सोलूशन और फो लॉंग तर्म सोलूशन क्या होंगे जल्दी से पब्लिक हेल्ट इंटर्वेंशन की जरूरत है हमें कि सरकार वाटर का एक्सेस प्रोवाइड करें औरल रिहाइड्रेशन करवाए औरस के कैम्प लगवाए हां पब्लिक देखा होगा गर्मी में वो पिलाती है क्या कहते हैं वेटा उसे रुआप जा कि सरकार क्यों नहीं कर सकती सरकार को वारेस लगाने चाहिए केम्प लगाने चाहिए और इसके पब्लिक प्लेस पब्ल्स को हीट रेलेटेटिट फैसिलिटी हीड रिलेटेड जो फैसिलिटी है वो भी पब्लिक प्लेस पर प्रोवाइड की जाए कि सशनेबल कूलिंग हो कि यह नहीं कि मास एसी लगा दिये सशनेबल कूलिंग वेंचुरी इफेक्ट जिसके उपर पहले है न पहले जमाने में हमारे घरों में जालियां होती थी वेंच खेटेज से पड़ा होती थी तो ठंडी हो जाती दी वेंचुरी एफेक्ट कहते है इसी वेंचुरी एफेक्ट प open area environment वो देनी की ज़वरत है और AC और cooler कितना पानी को waste करता है environment में जो cooler भी चलता है तो cooler भी जो पानी पानी देखा होगा उसे rotate करके जो release करता है उसका भी operation होता है वो further rh बढता है environment में फर्दल हीट स्टोक को जनम देता है अभी हम इमने पढ़ा था इस बारे में सच्टेवल कूलिंग की जरूरत है वर्क प्लेस एडप्टेशन की जरूरत है यानि फ्लेक्सिबल वर्किंग आर्स हो इस्पेशल अरेंजमेंट हो जो भी आउटडोर वर्क वर्कर है उन्हें दर्दार और क्या सोलूसेव हुशन हो सकता है कंप्रेंसिव हीटेशन प्लान बनाये जाए सरकार पब्लिक पॉलिचि हीटेशन प्लान मर 8 जिसमें लाइव लाव। इस टॉक यानि जो चयवाहे होते हैं वाइल्ड राइफ इन सबको प्रटेक्ट करने की बात हूлось जो है हीट श्टॉक का जो डिजास्टर है उससे उससे इंप मिटिगेट करने के लिए प्लान बनाये जाए ऐसी बिल्डिंग कोड डबलब करी जाया जो पूरे सहर में एक एरी इंवार्मेंट बनाए अरबन हीट आइलेंड इफेक्ट को जनम ना दे अभी पढ़ा था हीट आइलेंड इफेक्ट कि सहर की जो जगे है वो ज़्यादा गरम है अब पब्लिक अवेर्णेस और अकाउंटिबिलिटी की जरुवत है यह आगे आपका सोलूशन अब जल्दी से अंसर लिखे दीजे समझ गया अंसर कोश्चन समझ गया है अब जल्दी किसा मं अंसर लिखते हैं ठीक